हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर आज हम आपके साथ एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक को लेकर, यानी फ्रेंड्स आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बांग्लादेश में एक बीघे में कितना वर्ग फुट होता है, साथ ही साथ एक काठा में कितना वर्ग फुट होता है, वर्ग मीटर में भी बात करेंगे, और साथ ही साथ अगर हम बात करें कि एक एकड़ में कितना बीघा होता है, कितना वर्ग गज होता है, कितना वर्ग फुट होता है, ये पूरे डिटेल में बात बताऊँगा, तो वीडियो के अंत तक जरूर बने रहिएगा। तो फ्रेंड्स अगर इसके पहले हम आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान, बिहार जैसे राज्यों के लिए हमने वीडियो आपको प्रोवाइड कर रखा है कि बीघा बिस्वा धूर को हेक्टेयर को कैसे कन्वर्ट करें, सारी बात आपको बताई है, तो वो वीडियो आप जरूर देखिएगा। यहाँ पे हम बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ बात करने वाले हैं, यानी बांग्लादेश के बारे में आपको बताने वाले हैं। ठीक है, तो बांग्लादेश जैसा कि आप जानते हैं कि एक पूर्वीय देश है जो कि अपने भारत से सटा हुआ है, जो कि कभी ये पूर्वी पाकिस्तान होता था, आज ये अलग एक स्टेट, एक देश है, जैसा कि हम इसके बारे में आपको बता रहे हैं, अपना पड़ोसी देश है। तो फ्रेंड्स वीडियो के अंत तक जरूर बने रहिएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, फेसबुक पर अगर देख रहे हैं तो फॉलो करिएगा चैनल को। इसी तरह के हम आपको वीडियो प्रोवाइड करते रहते हैं खेतों से संबंधित। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे कि बांग्लादेश का जो खेतों का क्षेत्रफल अगर निकाला जाता है तो जो कि मेजरमेंट ऑफ एरिया यानी टर्म बीघे में अगर हम बात करें, अगर काठा की बात करते हैं तो काठा जैसा कि आप जानते हैं बिहार में बोला जाता है। अगर एक काठा की अगर उत्तर प्रदेश में हम बात करें तो इसको बिस्वा बोला जाता है। ठीक है, बिस्वा और, और कई राज्यों में जो कि काठा बोला जाता है, तो यहाँ पे काठा बोला जाता है और एक काठा का जो कि 720 वर्ग फुट होता है। वहीं हम बात करेंगे 80 स्क्वायर फुट होता है और ये यूनिट हम कन्वर्ट करके आपको बताने वाले हैं, तो वीडियो के अंत तक जरूर बने रहिएगा। पसंद आता है तो वीडियो जरूर लाइक करिएगा। देखिए वहीं एक बीघा की बात करते हैं तो 20 काठा होता है, जो कि हम अन्य स्टेट भारत की बात करें तो वो यहाँ पे भी यही डाटा चलता है, तो कई जगह अलग भी डाटा चलता है। तो आप जहाँ से वीडियो देख रहे हैं, अगर आप जानना चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, पूरे डिटेल में बताऊंगा, तो वीडियो के अंत तक जरूर बने रहिएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, एक एकड़ की वैल्यू अगर बात करें तो तीन बीघा के बराबर होती है, यानी अगर हम देखें तो यहाँ पे चार हज़ार आठ सौ चालीस स्क्वायर yard यानी गज होता है। वहीं तिरालीस हज़ार पाँच सौ साठ वर्ग फुट होता है एकड़ में, वहीं चार हज़ार सैंतालीस वर्ग मीटर होता है आपका एक एकड़ में। वहीं एकड़ की बात करें भारत में भी, तो इसके पहले हमने बता रखा है कि कितना होता है, ये वीडियो आपको मिल जाएगा प्लेलिस्ट में, वहां से आप देख लीजिएगा। ठीक है, अगर आपको कहीं प्रॉब्लम हो रही है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा फ्रेंड्स। देखिए अगर हम बात करें कि एक गज बराबर आपका तीन फुट होता है, जैसे कि लगातार मैं वीडियो आपको प्रोवाइड करता हूं तो सब में एक यूनिट कन्वर्जन का बात जरूर बताता हूं। तो यहाँ पे एक गज की वैल्यू जो होती है वो तीन फुट के बराबर होती है। अगर वर्ग फुट की बात करें तो ये नौ वर्ग गज हो जाता, नौ वर्ग फुट हो जाता है एक वर्ग गज में। वो आप कैसे कर सकते हैं कि यानी दोनों तरफ वर्ग करेंगे तो ये भी डाटा तीन त्रिक का नौ हो जाता है। साथ ही साथ एक वर्ग फुट की अगर हम बात करें तो ये होता है आपका जीरो दशमलव जीरो नौ दो जी नौ जीरो थ्री, यानी ये होता है आपका ये वर्ग मीटर में डाटा। ठीक है, अब ये हमने आपको बहुत सारे वीडियो में बता रखा है, तो आप अगर इसको याद कर ले तो ज़्यादा ठीक रहेगा। अदरवाइज अगर आप निकालना चाहते हैं तो हमने पहले से भी वीडियो प्रोवाइड कर रखा है, उसमें आप देख लीजिएगा। ठीक है, इसमें अगर हम बात बताते हैं तो ये वीडियो आपका थोड़ा सा लंबा हो जाएगा, जिससे यही कहूँगा कि आप पिछला वीडियो ज़रूर देखिएगा। देखिए वहीं एक कट्ठा का जब बात हमने किया तो कितना होता है, 720 वर्ग फुट होता है। ठीक है, अब एक वर्ग फुट की वैल्यू अगर हम देखें तो नौ वर, एक वर्ग अगर हम इसको गज में बदलना चाहते हैं, ठीक है, वर्ग फुट को आप गज में बदलना चाहते हैं तो आपको पता है एक वर्ग गज बराबर आपका नौ वर्ग फुट होता है। अब यहाँ एक वर्ग फुट की जगह आप क्या कर सकते हैं, जैसे इसमें नौ से भाग करेंगे तो ये गज में चेंज हो जाएगा। तो सिंपली आप इसमें क्या कीजिए, 720 में नौ से जैसे आप भाग करेंगे तो यानी आठ नौ बहत्तर, यानी अस्सी कट, एक कट्ठा में अस्सी वर्ग गज हो जाएगा। एक कट्ठा का मतलब आप समझ रहे हैं एक बिस्वा, ठीक है। अब वहीं एक कट्ठा, जैसे आपको यहाँ पे पता है कि एक कट्ठा बराबर आपका होता है 720 वर्ग फुट, ठीक है। अब इसको वर्ग मीटर में चेंज करना है तो एक वर्ग फुट बराबर आपका होता है जीरो दशमलव जीरो नौ दो नौ जीरो तीन मीटर। तो सिंपली एक वर्ग फुट, यहाँ पे एक वर्ग फुट की जगह ये भाग आप क्या कर दीजिएगा, इसमें गुणा करेंगे तो ये निकल के आपका आ जाएगा, ठीक है। कितना आएगा, जैसे गुणा करेंगे तो यहाँ पे कितना आ रहा है, ये आपका आ रहा है छाछठ दशमलव नवासी। तो सिंपल यहाँ से भी छाछठ दशमलव नवासी और वैल्यू आगे जाएगी जीरो सोलह वर्ग मीटर में एक कट्ठा यानी एक धूर का डाटा है, ठीक है। अब देखिए आगे अगर हम बात करें तो ये आपका एक कट्ठा यानी ये वर्ग मीटर की बात हो गई। अगर आगे हम बात करें कि एक बीघा बराबर आपका बीस कट्ठा के बराबर होता है, यानी बीस बिस्वा के बराबर होता है। आ, एक कट्ठा की जो वैल्यू हमें पता है कितना होता है, 720 वर्ग फुट होता है, जो कि एक काठा का। तो एक काठा की जगह आप यहाँ पे क्या करिएगा, 720 का जो कि वर्ग फुट में चल चेंज हो जाएगा एक बीघा, यानी एक बीघा में आपका 14,400 वर्ग फुट होता है। ये बात मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको याद कर लीजिएगा। एक बीघा में और रीजन में अलग अलग होती है, लेकिन मोस्टली यूज जो होती है वो 14,400 वर्ग फुट ही होती है। अब इसको अगर चेंज करना है आपको किसमें, मीटर में चेंज करना है तो आसानी से चेंज कर सकते हैं। एक वर्ग फुट बराबर आपका ये डाटा होता है और सिंपली आपको क्या करना है कि जो ये आपका एक वर्ग फुट यहाँ पे निकल के आया है ये डाटा, इसमें 14,400 में, उसमें क्या करेंगे आप जीरो दशमलव जीरो नौ दो नौ जीरो तीन का जब गुणा करेंगे तो ये आपका वर्ग मीटर में निकल के आ जाएगा एक बीघा, यानी एक बीघा का वैल्यू जो होता है वर्ग मीटर में तेरह सौ सैंतीस दशमलव अस्सी, ठीक है। ये आपका यहाँ पे नवासी हो जाएगा। अगर गुणा करेंगे तो यहाँ पे देखेंगे, एक मिनट, यहाँ पे कितना है ठीक, सेम टू सेम यही डाटा आएगा। गुणा करेंगे तो आसानी से ये बात निकल के आएगी, यानी तेरह सौ सैंतीस दशमलव अस्सी बत्तीस वर्ग मीटर आ जाएगा एक बीघा में। अब एक बीघे को हेक्टेयर में चेंज कर सकते हैं, जो कि आप जानते हैं। सिंपली आपको कुछ करना नहीं है, वर्ग मीटर है, इसको हेक्टेयर में भी चेंज कर सकते हैं। अब आपको पता है कि एक हेक्टेयर बराबर आपका डाटा होता है वो दस हज़ार वर्ग मीटर के बराबर होता है, ठीक है। अब एक वर्ग मीटर का निकालेंगे तो आपका ये दस हज़ार इससे भाग हो जाएगा और निकालना आपका कितना है सैंतीस, तेरह सौ सैंतीस का, तो दशमलव आपका चार अंक आगे आ जाएगा। तो सिंपली आपका डाटा जो निकल के आएगा ये आएगा आपका जीरो दशमलव वन थ्री थ्री सेवन, जो कि हेक्टेयर लिख सकते हैं, यानी तेरह सौ सैंतीस जो कि आपका ये वर्ग मीटर हेक्टेयर में चेंज हो गया जीरो दशमलव तेरह सैंतीस हेक्टेयर। तो ये हेक्टेयर में डाटा आपका आ गया। ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। इसी तरह वीडियो हम आपको प्रोवाइड करते रहेंगे। अगर आप अपने स्टेट का जानना चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, वीडियो हम आपको प्रोवाइड करेंगे। तो वीडियो यहीं समाप्त करते हैं, नमस्कार।